हम रोज उदास होते हैं, रात गुजर जाती है, एक दिन रात उदास होगी और हम गुजर जाएंगे, इसलिए समय बरवाद करना छोड़ तो और सभी अपनी मंजिल को ढूंडने में निकल जाओ, वक्त कहां ठैरता है किसी के खातिर, जो वक्त के साथ चला है, वही वक्त की क जाएगा ही, लेकिन आने वाला कल भी हाथ से निकल जाएगा, क्योंकि समय के पास भी इतना समय नहीं है, कि वह आपको कुछ और समय दे सके, जो है आज है, और इसी वक्त है, मेरे दोस्त, दुनिया में सभी को 24 घंटे मिलते हैं, कुछ लोग इस 24 घंटे में दिन रात एक क करके, अपने सपनों को पूरा करते हैं, और I.S. अफिसर बनते हैं, साइंटिस्ट बनते हैं, एक बिजनस्मेन बनते हैं, और कुछ लोग इनी 24 घंटों में बस रोते रहते हैं, कि समय नहीं है, मेरे दोस्त, रोने से कुछ नहीं हासिल होगा, गरीब हो, पैसा नहीं है, कम एक दिन की कीमत, उनसे पुछो, जो एक दिन से भूखा हो, और एक घंटे की कीमत, उनसे पुछो, जो एक घंटे से किसी का इंतजार कर रहा हो, और एक मिनट की कीमत, उनसे पुछो, जिनकी ट्रेन छुट गई हो, और एक सेकेंड की कीमत, उनसे पुछो, जो मरते मरते के मुठी में पकड़ लो वह हास से फिसली जाएगा ठीक वैसे समय है ये आपके हास से निकलता जाएगा जिस समय आप गुजरे वक्त पे अफसोस कर रहे होते हो याद रखी उस समय भी ये वक्त गुजर रहा होता है हम हमेशा सोचते रह जाते हैं कि जब सही समय आएगा इस समय का पालन नहीं किया तो तुम जिंदगी भर पच्ता होगे और उस वक्त को याद करोगे कि क्यों मैंने एक गलती की कास पहले ही मैं ये समझ जाता कास पहले ही मैं ये कर लिया होता कास किसी ने मुझे गाइड किया होता इसलिए जो वक्त है यही है अगर तुमने सही समय का इंतजार किया तो ये समय भी लोटके चला जाएगा और तुम सिर्फ अफसोस करते रह जाओगे कास मैंने उस समय सही निर्णे लिया होता कास मैंने सुरुवात की होती है सायद मेरी जिन्दगी कुछ और ही होती है ये सब सोसते फिरोगे किसी वक्त सबको मिलता है जिंदगी बदलने के लिए लेकिन जिंदगी दोबारा नहीं मिलती वक्त बदलने के लिए ये चिंता कैसा ये घबराहट कैसा आज से और इसी वक्त से एक निर्णे लो और सुरुवात करो अपने सपनों को पूरा करने के लिए तैयार हो जाओ मेरे दोस तुम अफसोस करने के लिए पैदा नहीं हुए तुम कुछ बड़ा हासिल करने के लिए आए याद करो वो दिन जब तुम पैदा हुए थी उसी वक्त तुम्हारे मम्मी पापा की आँखों में एक सपना था मेरा बेटा एक दिन सफल जरूर बनेगा मेरे दोस्त वो समय आ चुका है अब सिर्फ तुम्हें सुरू करना बाकी है कोई सिकवा नहीं कोई टैंसल नहीं बस अब सिर्फ वो सिर्फ आगे बढ़ना है और माबापके सपनों को पूरा करना है इसी के साथ मैं अलविदा लेता हूँ अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेर जरूर करें और हमारे इस यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें